Hello students, welcome back to my channel, मैं हूँ सरन गोसामी देखो आप board exam की तयारी कर रहे हो और हम आप लोग को board exam की तयारी करा रहे हैं मैंने मान लिया कि आपने सब कुछ तयार कर लिया आच्छे से सब कुछ पढ़ लिया जो पूछू उसे आप बता सकते हो लेकिन सबसे बड़ा कुश्यन अगर आप इसे समझ गये सब कुछ लेकिन board exam में copy कैसे लिखें आपने सब कुछ पढ़ लिया, सब कुछ याद कर लिया लेकिन यही नहीं पता है कि board exam में copy कैसे लिखें तो आपका सब कुछ पढ़ा हुआ वेकार है तो आज हम आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाले हैं कि बोर्ड एक्जाम में कापी कैसे लिखा जाता है आपको मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे लिखना है आपने बोर्ड एक्जाम में कापीयों को ठीक है तो वीडियो को लाज तक देखना आई हो पसंद आएगा ठीक है तो पहले हम लोग कुछ प्रस्णों को देखेंगे लेकिन कुछ मैं आप लोग कुछ टीप्स बताऊंगा देखो पहले तो आप लोग जादा बोर्ड एक्जाम की कॉपी में कार्ट वीड ना करें ठीक अब लोग अभी से दो दो पेज लिखना इस्टार्ट कर दो ठीक है अप किसी हिंदी का जो आपको गड़ांस पर दांस वहीं लिखा करो ठीक है ताकि आपको मदद मिले अब मैं आप लोग को बताऊंगा कि कैसे लिखना है बोर्ड एक्जाम की कॉपी ठीक है और यहां दे अब यहां आपको परस्न आपका खंड आ है तो यहां आपको अच्छे से डालना है खंड आ ठीक है ऐसे आपको डाल देना है कुछ इस टैप से और यहां आप लोग अगर भौतिक विज्ञान है आपका पहले डाल दोगे तो ज़्यादा अच्छा लेगा ठीक है यह आपको डालना होगा अब यहां इसे अंडर लाइन कर दो तो बहुत बढ़ियर लगे गा अझसा लगेगा ठीक है तो यहां मैं अंडर लाइन कर दिया ठीक है अब यहाँ आप लोग बढ़ेहां से डाल देना कि प्रस्नोतर नमबर फस्ट का का ठीक है फिर खागा ऐसे आप लोग डालते हैं चले जाएए पहले आपको एक बार डालना है प्रस्नोतर नमबर फस्ट फर्ष्ट डालने के बाद आप लोग अच्छे से अंडरलाइन कर दीजिएगा इसे अपने बोर्ड एक्जाम की कॉपी में ठीक है यहाँ जैसा मैं लिख रहा हूँ ठीक इसी प्रकार से आप लोगों को अपने बोर्ड एक्जाम में लिखना है ठीक है अब पहले का आप लोग नीचे लिख लीजिएगा ठीक है यहाँ पहले में पहला का बता देता हूँ ठीक है समतल दरपन दौरा और अगर आप क्लाश तंद में हूँ तो बहुत तेजी से मत लिखना क्योंकि वहाँ बहुत टाइम रहता है ठीक है और 12 वालों के लिए थोड़ा कम रहता है क्योंकि उन्हें जादा माल करना पड़ता है और हार्ड होता है ठीक है कितना भी याद कर लो कितना भी पढ़ लो लेकिन हैंड राइटिंग भी आपका अच्छा होना चाहिए शमतल दरपन का आवरधन होता है यहाँ आप लोग ऐसे प्रस्नल लिख लिए जीगा ठीक है ऐसे आप लोग को लिखना है देख लोग बढ़िहां से अब यहाँ आपको चारों बिकल्क नहीं लिखना थे अब यहाँ आपका सही उत्तर जो है उसे लिख दो तो यहाँ आप लोग यहाँ लिखेगा उत्तर यानि कि आपका पहला सही है पहला जो आपका विकल्प है वो एक ये वाला एक ये विल्कुल सही है ठीक है कुछ इस टाइप से आप लोगों को लिखना है इस टाइप से बहुत बढ़िया लगेगा आपको हर एक मार्क दिया जाएगा एक भी मार्क कटेगा नहीं तो अगर आ से लिखना है अब जैसे आप लोगों के लिए मैं एक सब्जेक्टिव वाला कुश्य लेता हूं ठीक है यहां मैं आप लोगों को दिखाता हूं देखो यहां लिखा हुआ है दूसरा दूसरा का का गोली दरपण की फोकस दूरी तथा वकरता तज्य में क्या संबंद है अब इससे हमें स्वाल करना है तो कैसे लिख लोगी यहां आपका यह कौन सा है प्रस्नोत्तर नमबर टू का क्षा अब आप लोग प्रस्न मत उतारना कभी भी प्रस्न मत उतारना क्योंकि प्रस्न उतारोगे तो आपका बहुसतारा टाइम चला जाएगा यह मैं अब यहां आप अब एक्जाम समझ आएगा पर दूसरा का है अब ये प्रस्टो देख लेगा जो आपका कॉपी पेपर रहेगा उसमें देख लेगा ठीक है अब दिखा गोली दरपण की फोकस दूरी दथा वक्रतात रिज्जा में क्या संबंध है पता है आप लोगों को क्या नहीं पता पत लाइन वैसे मेरा सीधा लाइन बन जाता है ठीक है तो इसलिए मैं आप लोगों को वैसे बता देदा हूं ठीक है आप लोगी स्किल के सहायता से कीजिएगा तो यहां देखो लिखना है आप लोगों को उत्तर में कि गोल ये दरफण गोल ये दरफण की और ऐसे विल्यू एंड विलेक पिन का यूज़ करना ठीक है फोकस दूरी सौरी चलो ठीक है तथा वक्रतात रिज्जा है ना बहुत साई वक्रतात रिज्ज्जा में या फिर वक्रतात रिज्ज्जा की आधी होती है ठीक है में संबन्ध तो वही ये प्रशन है तो यहां सीधा उत्तर लिख दो आधी होती है ठीक है आधी होती है अब आपको यहां क्या करना है कुछ नहीं कि गोली तरपण की फोकस दूरी तथा वक्रता तरिज्जा की आधी होती है अर्थात यहां कहने का आर्थ है विले के विल्यू कोई भी उज कर लो ठीक है यहां हाइलाइट रहे गोली है तरपण की फोकस दूरी जो फोकस दूरी है एफ है वो वक्रता तरिज्जा के बराबर नहीं होती है बलकि वक्रता तरिज्जा की आधी होती है यानि की वक्रता त प्रतिज्या को आधा कर लो यही इसका सूत्र हो जाएगा ठीक है अब ऐसे अगर आप लिएको लिखना है प्रस्नुत्ता नंबर टू का खा तो निश्चे डाल देज़ेगा प्रस्नुत्ता नंबर टू का खा तब अच्छा लगेगा देखने में ठीक है अब आई होब कि आप से लॉंग कूश्चन वाला आए ठीक है तो लॉंग कूश्चन वाले में भी कुछ नहीं है ठीक है जैसे यहां आप से पूश्चन यहां जैसे चार नंबर है लिखा है फाराडे के विद्धु चुम्बकिये प्रेड़ान के नियमों की व्याक्षा कीजिए फ्रेद व पर लोग लिख दीजेगा च्वा-थार ठीक है प्रसुतित्तं में अजया है फ्रस्ट्ता नंबर न पर चौथा ठीक है मैं और अप लोग को अटलाइन कर देना हैं। प्रस्नोतितन नंबर है एदीक है तूरे गारे लिखते कोbig ऑन लैन अम्ट अजये 1ones आप लोग यह आथा वा लगाएगा अप्रस्क ब्रस्क मतल्त किये गा प्रस्क मुझ शमझ गया करूं सा ठेक है अथा लगा लिख दीजिएगा बास वो आप अब यहां आप लोग जानते हो यहां मैं आपको उसका एंसर नहीं बताऊँगा ठीक है आप लोग समझजा होगे यहां मैं थोड़ा आपको बताता हूँ एंसर इसले नहीं बताऊँगा कि बहुत लोंग हो जाएगा student ठीक है काफी लोंग इनका है फाराडे के विद्धुद चुम्बकिये प्रेड़न शंबंधी दो नियम है फिर यहां आप लोग इसे थोड़ा सा हाइलाइट करने के लिए यहां इसकेल के सहायता से अच्छे से अंडरलाइट कर देजिएगा ठीक है अब लिखना यहां नीचे पर थम नियम और दुदिय नियम तब आपका बहुत ही अच्छा लागेगा ठीक है यहां परशन उत्तर नंबर डाल देजिएगा ठीक है परशन उत्तर नंबर फोल तो कुछ इस टाइब से आपको जैसे माने बताया है आपको परशन उत्तर नंबर डाल दो और कुश्यन ना उतारो आप लोग अच्छे से उसका स्वाल कर सकते हो तो आई होब कि आपको समझ में आ गया होगा कि बोर्ड एक्जाम में कॉपी कैसे लिखते हैं ठीक है